हाँ जी दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताऊंगा कि एंटीऑक्सीडेंट्स किस प्रकार आपको दिल की बीमारी से बचाते हैं। किस प्रकार अगर आप एंटीऑक्सीडेंट्स का ज़्यादा सेवन करेंगे तो आप दिल की बीमारी से बच सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल को नसों के अंदर जमने से रोक सकते हैं, हार्ट अटैक से बच सकते हैं, ब्रेन स्ट्रोक से बच सकते हैं। देखिए, यह तो आपको पता ही है कि दिल की बीमारी का जो बड़ा कारण होता है वह होता है नसों के अंदर कोलेस्ट्रॉल का जमना। जब नसों के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमता है तो उससे ब्लड फ्लो कम होता है और अगर ब्लॉकेज ज़्यादा बढ़ जाए तो हार्ट अटैक होता है। तो अगर आप किसी तरह से कोलेस्ट्रॉल को नसों के अंदर जमने से रोक पाएं तो आप हार्ट अटैक से बच सकते हैं, ब्रेन स्ट्रोक से बच सकते हैं। तो जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं यह कोलेस्ट्रॉल को नसों के अंदर जमने से रोकते हैं। मैं आपको समझाता हूं कैसे। देखिए, एक प्रक्रिया होती है जिसे कहते हैं ऑक्सीडेशन। आप सबसे पहले ऑक्सीडेशन समझ लीजिए। आप ऑक्सीडेशन समझ जाएंगे तो फिर आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। ऑक्सीडेशन वह प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत किसी चीज का नुकसान होता है। हमारे आसपास हवा है, वातावरण में हवा है, ये हवा जब किसी चीज के संपर्क में आती है तो उस चीज को खराब करती है। जैसे लोहे की एग्जांपल ले लीजिए, लोहा जब ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो उसे जंग लगता है, लोहा सड़ता है, इसी को ऑक्सीडेशन कहते हैं। यानी किसी चीज का ऑक्सीजन के संपर्क में आना और फिर उसका खराब होना। हमारी नसों के अंदर खून होता है और खून में कोलेस्ट्रॉल भी होता है और ऑक्सीजन भी होती है। जब यह कोलेस्ट्रॉल ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो इस कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन होती है और यह जो ऑक्सीडाइज्ड कोलेस्ट्रॉल होता है यही नसों के अंदर जमता है। तो अगर आप किसी तरीके से कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन को रोक सकें तो आप कोलेस्ट्रॉल को नसों के अंदर जमने से रोक पाएंगे। तो यहीं पर एंटीऑक्सीडेंट्स का रोल सामने आता है। जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वह ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया को रोकते हैं। तो अगर कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन नहीं होगी तो वह नसों के अंदर नहीं जमेगा और आपको दिल की बीमारी नहीं होगी। आपके खून के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स की कितनी मात्रा है उससे यह निर्धारित होगा कि आपकी नसों के अंदर कोलेस्ट्रॉल कितनी तेजी से जमेगा। अगर एंटीऑक्सीडेंट्स ज्यादा होंगे तो कोलेस्ट्रॉल जमने की प्रक्रिया धीमी होगी। अगर एंटीऑक्सीडेंट्स आपके खून में कम होंगे तो कोलेस्ट्रॉल तेजी से आपकी नसों के अंदर जम सकता है, क्योंकि तेजी से उसकी ऑक्सीडेशन होगी कोलेस्ट्रॉल की। तो आपको क्या करना है कि आपको अपनी डाइट में ज्यादा से ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स का सेवन करना है ताकि आपके खून के अंदर, आपकी नसों के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल है उसकी ऑक्सीडेशन ना हो पाए और वह कोलेस्ट्रॉल आपकी नसों के अंदर ना जम पाए। तो अब आपको मैं ये बताता हूं कि जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वह किन चीजों में होते हैं। तो जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं यह फलों में होते हैं, सब्जियों में होते हैं, सलाद में होते हैं। तो आपको ज्यादा से ज्यादा फल खाने हैं, ज्यादा से ज्यादा कच्ची सब्जियां खानी है और ज्यादा से ज्यादा सलाद खाना है। अगर आप अपनी डाइट इस तरीके की बनाएंगे तो आपके खून में एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा ज्यादा जाएगी और आपके खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन कम होगी। अगर कोलेस्ट्रॉल की ऑक्सीडेशन कम होगी तो आपकी नसों के अंदर कोलेस्ट्रॉल कम जमेगा, ज्यादा नहीं जमेगा। कोलेस्ट्रॉल कम जमेगा तो आपको दिल की बीमारी होने के चांसेस कम होंगे। तो ये था एंटीऑक्सीडेंट्स का रोल दिल की बीमारी से बचाने में। तो इसीलिए जो वेजिटेरियन डाइट है, फल, कच्ची सब्जियां और कच्चा सलाद, यह आपकी हेल्दी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाते हैं। तो बस आज का ये छोटा सा टॉपिक था कि एंटीऑक्सीडेंट्स किस तरह आपको दिल की बीमारी से बचाते हैं। आने वाले समय में मैं हार्ट डिजीज़ के ऊपर और भी वीडियोस बनाने वाला हूं जो आपकी नॉलेज में वृद्धि करेंगे। धन्यवाद।